स्टूडेंट, आज हम देखेंगे कुछ human Anatomy & Physiology के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज देखते हैं। केवल टेन क्वेश्चन मैंने इसमें डाले हैं जिसको कि बहुत जल्दी जल्दी फिनिश करेंगे। हालांकि ये सारे क्वेश्चन आपको आते होंगे, ये जो है आपके लिए जस्ट रिवाइज है आपका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Knowledge about human Anatomy & Physiology. Okay, only ten question, there are only ten question, तो ये बहुत छोटा वीडियो बनेगा, ठीक है। तो देखिए, जो fairly constant state of internal environment is called homeostasis, ठीक है। जो हमारा आंतरिक वातावरण होता है ना, वो काफ़ी स्थिर स्थिति को होम्योस्टेसिस कहा जाता है। होम्योस्टेसिस मतलब जैसे ये हमारा बाहरी वातावरण है, ठंडा है, गर्म है, हमारी बॉडी को किस चीज़ की ज़रूरत है। अभी जैसे बहुत ज़्यादा हॉट एनवायरनमेंट हो रहा है तो हम लोग क्या करते हैं, अपने घरों में अपने बॉडी की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, सुविधाएं रखते हैं, जिससे कि हम क्या कर सकें, गर्मी को झेल पाएँ। सेम लाइक हमारा जो इंटरनल एनवायरनमेंट है कि हमारे बॉडी में कितनी गर्मी होनी चाहिए, कितनी ठंड होनी चाहिए, किस तरीके का हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन कैसा होना चाहिए, तो जो भी काम होता है उसको बोलते हैं इंटरनल एनवायरनमेंट। तो इंटरनल एनवायरनमेंट, अब इंटरनल एनवायरनमेंट तो आप बोलोगे नहीं, उसको आप क्या बोलोगे साइंटिफिक वे में, होम्योस्टेसिस, ठीक है। इसका होम्योस्टेसिस, इंटरनल एनवायरनमेंट को क्या बोलते हैं, होम्योस्टेसिस, ठीक है। अब है arteries carry blood away from heart, यानी कि जो ये तो सबको मालूम ही है ना, है ना, कि जो ब्लड जो होता है वो हार्ट से पूरी बॉडी को सर्कुलेट होता है, वो कौन करती है, आर्टरीज करती है। यानी कि हार्ट हमारा क्या करता है, जो प्योर ब्लड होता है उसको क्या करता है, पूरी बॉडी में सर्कुलेट करवाता है, और वो कौन करती है, आर्टरीज करती है, ठीक है, जो कि सभी को मालूम ही है। यानी कि हार्ट से जो है हमारे बॉडी के अदर पार्ट्स में ब्लड को सप्लाई किया जाता है, उस वो किसके द्वारा किया जाता है, आर्टरीज के द्वारा। और जो ब्लड वेसल्स होती हैं, आपने सुना होगा ना ब्लड वेसल, जिसमें कि आर्टरी और वेन दोनों आ जाते हैं, तो वो दोनों का जिस, जिससे लिंक होता है उसको बोलते हैं कैपिलरीज, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा है ना, हिंदी में भी मैंने ट्रांसलेट किया है, जैसे कि as per your demand student, तो आप इसे देख सकते हैं कि जो भी बच्चों ने बोला था कि हिंदी इंग्लिश दोनों में नोट्स चाहिए, तो उसके लिए मैं लेक्चर में इसी तरीके से हिंदी में भी नोट डाल दे, वो मैं उसका ट्रांसलेट कर देती हूँ, ठीक है। तो जो रक्त वाहिकाएँ, रक्त वाहिकाएँ मतलब ब्लड वेसल्स, ठीक है, जो धमनियाँ और शिरा, यानी कि धमनियाँ क्या होती है, आर्टरीज, और वेन क्या होती है, शिरा होती है, उन दोनों को जो जोड़ती है, लिंक करती है, उसको क्या बोलते हैं, कोशिकाएं, केशिकाएं, ये इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कैपिलरीज। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये रहेगी कि आप इंग्लिश के ही टर्मोलॉजी को पढ़ें, क्योंकि मेडिकल लाइन में यही यूज़ होती है, ये नहीं होती है। सिर्फ ये आपकी नॉलेज के लिए मैंने इसको हिंदी में इंग्लिश में भी ट्रांसलेट कर दिया। जो ब्रेन होता है वो कहाँ पे सिचुएटेड होता है सबको मालूम है, स्कल में, ठीक है। तभी वो क्या रहता है, सुरक्षित रहता है, बहुत डेलिकेटेड होता है, आपको पता है, बहुत ही आ, मतलब जो होता है हमारा ब्रेन जो होता है बहुत नाजुक होता है और उसकी रक्षा के लिए क्या रहती है, हमारे जो बोन होती है, स्ट्रक्चर होता है जो स्कल का, उसके अंदर रहता है ताकि वो क्या रहे, सेफ रहे, ठीक है। और ये बहुत डेलिकेटेड होता है, इसीलिए बोलते हैं हेलमेट पहनना है जिस समय आपको टू व्हीलर चलाना होता है, तो इसको ब्रेन को बचा के रखना होता है। Sensory nerve are also known as afferent nerve and carry impulses from sense organ to brain, ठीक है। जो सेंसरी नर्व्स होती हैं यानी कि जो संवेदी तंत्रिकाएं जिसे हिंदी में बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, एफरेंट नर्व्स बोलते हैं। आपने एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ा होगा ना, एफरेंट एंड ईफ्रेंट, तो यहाँ पे ऐसे याद कर लीजिए, एफरेंट वहाँ पे आर्टरीज थी, आर्टरियोल्स थे, यहाँ पे क्या है, नर्व्स है, ठीक है। तो जो एफरेंट नर्व्स होती है वो क्या करती है, कैरी क्या करती है, वो इम्पल्सेस को कैरी करती है। इम्पल्सेस मतलब संवेद संवेदनाओं को कहाँ से करती है, from sense organ to brain. Sense organ कौन है हमारे, जो संवेदी अंग होते हैं, संवेदनाएँ जिससे हमें जो वो होती है, जैसे कि आईज हो गई, नोज़ हो गई, जो फाइव सेंस होते हैं जो काम करते हैं, स्किन हो गई, तो ये क्या करते हैं, ब्रेन को क्या पहुंचाते हैं, इंफॉर्मेशन। इम्पल्सेस का मतलब क्या होता है, जो आवेग जिसे बोलते हैं, आवेग हिंदी में बोलते हैं, आवेगों को ले जाती हैं, यानी कि इम्पल्सेस को क्या करती है, सेंस ऑर्गन से लेके ब्रेन तक पहुंचाती है। इम्पल्सेस मतलब कि आप हिंदी की अच्छी से अगर समझें तो जो मैसेज होते हैं, जो मैसेज कन्वे करती है कि हमारी बॉडी, जैसे हमारे को अभी गर्मी लगी, एकदम से हमारा हाथ जल गया, तो क्या हुआ, सेंस ऑर्गन ने उसको महसूस किया, मतलब हमारी स्किन ने, और जल्दी से ब्रेन को क्या भेजा, मैसेज भेजा, ठीक है। तो जो भेजने का काम करता है बॉडी से शरीर को इम्पल्सेस, उसको इम्पल्सेस बोलते हैं, आवेग बोलते हैं, आप मैसेज भी समझ सकते हो। तो उसको क्या बोलते हैं, एफरेंट नर्व्स बोलते हैं, वो काम करती है, ठीक है। और जो मोटर नर्व होती है, ठीक है, जो ये मोटर नर्व, अब यहाँ पे कहते हैं सेंसरी नर्व्स होती है, इसको, इसी को एफरेंट नर्व्स भी कहते हैं, जो कि ये संवेदनाओं को ब्रेन तक ले जाती है। और जो मोटर नर्व होती है उनको क्या बोलते हैं, ईफ्रेंट। अब याद कर लीजिए एक्सक्रीटरी सिस्टम में हमने पढ़ा था ईफ्रेंट आर्टेरियल्स, तो ये भी एक ईफ्रेंट का मतलब यहाँ से याद कर लीजिए कि जो क्या कर रही हैं, नर्व्स को क्या कर रही है, कैरी कर रही हैं। जो ईफ्रेंट नर्व्स होती है, सॉरी ईफ्रेंट नर्व्स होती है, जो कि क्या कर रही है, इम्पल्सेस को कैरी कर रही है। या कैरी का मतलब होता है ले जा रही है, कहाँ से ले जा रही है, ब्रेन से लेके सेंस ऑर्गन तक। अब जैसे मैंने स्किन का यहाँ पे आपने हिंदी में भी आप देख लीजिएगा, जैसे मैंने स्किन का एग्जाम्पल दिया कि स्किन ने क्या करा, जल्दी से कोई हॉट चीज़ यानी कि गर्म बर्तन टच कर लिया और उसको लगा कि वो एकदम से उस, उसने हटा लिया अपना हाथ, तो हटाने के लिए किसने किया उसको इंडिकेट, ब्रेन ने किया, क्योंकि इम्पल्स ने जो हमारा जो if efferent nerve थी उसने ब्रेन को मैसेज पहुंचाया, एकदम से वो क्विक होता है कि हमें क्या हुआ, यहाँ पे बर्न हुआ है, तो यहाँ पे बर्न का एहसास हुआ तो ब्रेन ने जल्दी से उसको मैसेज भेजा कि यहाँ से ये आपके लिए ख़तरनाक है, इसको आपको हटा देना चाहिए हैंड को। तो ये हो गया हमारा जो सेंस ऑर्गन को वापस से मैसेज को कन्वे करता है, वो क्या होता है, मोटर नर्व होता है, ठीक है। यानी कि ब्रेन से क्या कर रही है, दोबारा से जो इम्पल्सेस हैं वो कहाँ पहुँच रही है, सेंस ऑर्गन तक पहुँच रही है, तो वो कौन करती है, मोटर नर्व करती है। उसको क्या बोलते हैं, दूसरा वर्ड एफ्रेंट, ईफ्रेंट नर्व, ये आपके फिल इन द ब्लैंक्स में भी आ सकता है, ठीक है। तो जो एंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं वो क्या करती हैं, सिंथेसाइज करती हैं और क्रिएट करती है केमिकल मैसेंजर्स को। देखिए हिंदी में भी मैंने लिखा है कि अंतःस्रावी ग्रंथियाँ यानी कि एंडोक्राइन ग्लैंड जो क्या करती है, हार्मोनल नामक यानी कि जो क्या करती है केमिकल मैसेंजर, हार्मोनल नामक रासायनिक, अ, जो, अ, सं-, संश्लेषण और स्राव करती है, उनका बनाती है उनको और उनको क्या करती है पूरे बॉडी में सर्कुलेट करती हैं, जहाँ जहाँ पे जिस भी केमिकल की ज़रूरत थी वहाँ तक वो पहुँचाती हैं। तो एंडोक्राइन ग्लैंड का क्या काम होता है, सिंथेसाइज मतलब बनाना, सिक्रीट मतलब क्या होता है केमिकल मैसेंजर को भेजना यानी कि उसको बॉडी में सर्कुलेट करना, कहाँ पे, उसको बोलते हैं हार्मोन। ये हार्मोन जहाँ पे जिस भी हार्मोन का ज़रूरत होता है उसको उसकी रिक्वायरमेंट के अनुसार एंडोक्राइन ग्लैंड क्या करता है, उतना ही हमारी बॉडी में जितनी रिक्वायरमेंट होती है उतना ही बनाता है और उसको भेजता है बॉडी में, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर्स होते हैं इनको, ठीक है, इसी को बोलते हैं हार्मोन, ओके, जो कि कौन बनाता है, एंडोक्राइन ग्लैंड बनाता है, सिंथेसाइज एंड सिक्रीट करता है, ठीक, बनाना और भेजने का काम। फिर है एट्थ क्वेश्चन है, there are five sense organ. ये तो सबको पता है हमारी बॉडी में कितने ऑर्गन होते हैं जो सेंस ऑर्गन होते हैं, जिसको कि क्या बोलते हैं, इंद्रियाँ भी बोलते हैं, ठीक है। ये पांच होती है जिसमें कि जैसे मैंने अभी बताया आपको कि जो सेंस ऑर्गन परसीव करती हैं, महसूस करती हैं, वो ब्रेन को क्या करती हैं, मैसेज भेजती हैं कि हमने ये परसीव किया, तो ब्रेन क्या करता है वापस से उसको मैसेज भेजता है कि ये ये चीज़ है, आपके लिए खतरा है, इसको लिए फाइट एंड फ्लाइट का मैसेज भी ब्रेन ही भेजता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये जो फाइव सेंस है कौन कौन सी, eye, ear, nose, tongue and skin, जो कि ऑलरेडी आपको पता है। फिर है movement of a chemical substance, यानी कि जो केमिकल सब्सटेंस होता है जो उसका मूवमेंट होता है कहाँ से, from an area of high concentration, यानी कि हाई कंसंट्रेशन से कहाँ की ओर को होता है, लोअर कंसंट्रेशन की ओर को होता है, उसको क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न बोलते हैं, ओके। ये भी आपके फिल इन द ब्लैंक्स में आ सकता है, ठीक है। यानी कि जो भी इसके हिंदी में भी दे रखा है मैंने कि जो, जो रासायनिक पदार्थ होते हैं उच्च सांद्रता से क्या करते हैं, निम्न सांद्रता की ओर को जाते हैं, उसका विचरण करते हैं, विसरण करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, अ, क-, उसको बोलते हैं डिफ्यूजन, ठीक है। फिर है टेंथ वाला है मूवमेंट ऑफ वाटर, यानी कि जो वाटर का जो मूवमेंट होता है हायर से, हायर कंसंट्रेशन से लेके लोअर कंसंट्रेशन हमेशा जाता है, ठीक है, उसको बोलते हैं ऑस्मोसिस, ठीक है। जब यहाँ पे देखिए जल की उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर की गति को प्रसा-, परासरण कहा जाता है। ये हिंदी में भी है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी आप इंग्लिश में ही पढ़िए, मेडिकल लाइन में इंग्लिश में ही आता है, ठीक है। तो movement of water from higher concentration to lower, उसको क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस बोलते हैं। तो thank you guys for watching this video, please like share comment and subscribe this channel. आ, मिलते हैं नए वीडियो में। अगर आपकी कोई नई डिमांड है, नए कुछ है तो वो भी बताइए। तब तक के लिए मैं बीच-बीच में इस तरीके की नॉलेज के और एम सी क्यूज़ है या फिर, अ, फैक्ट्स हैं रिगार्डिंग ह्यूमन बॉडी या फिर कुछ नॉलेज है, इस तरीके से डालती रहती हूँ। उसके अलावा आपको मेडिकल फील्ड से रिलेटेड सारे इसमें टॉपिक आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग भी होते हैं, जो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं और उसकी, उससे आप फ़ायदा ले सकते हैं। Okay, good bye, take care.